कुछ एसे कनून के खिलाप बोल रहे थे तो उन पर कारभाई की गई है और उस कारभाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं हमारी सरकार जो न नफरत की राजनीती नहीं करते हम तो तरक्की की राजनीती करते हैं मेरा खून का कत्रा कत्रा मेरे दिल की एक एक धड़कन मेरा एक एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है पंजाब जो है वो नमबर वन सूबा था और नमबर वन सूबा बनाएंगे मान दोस्तों जब भी पंजाब का ख्याल मन में आता है तो लहराती फसले नाचते जूमते लोग शूर्वीरों योदाओं की कुर्बानी की कथाएं और गुर्बानी सर्वत का भला मांगने वाली गुरुओं की गुर्बानी मन में आती है और पंजाब ने हमेशा देश को लीड किया है पंजाब ने किसी भी संकट के मौके देश को नेतरत दिया है चाहे वो आजादी का अंदोलन हो, चाहे आजादी के बाद हरे इनकलाब के रूप में, ग्रीन रेवलूशन के रूप में, अन्यक के मामले में, अनाज के मामले में देश को आतन निर्वर करने का एक टास्क हो, तो पंजाब ने हमेशा लीड किया है, और पंजाब के लोग हस जाने खेलने के लिए खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाईचारे पंजाब के लोगों की अमन शान्ती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले तो पंजा पंजाब के शोशल भाईचारक सांज को जिसने भी पंजाब की अमन शांती को तोड़नी की रत्ती भर भी कोशिश की तो पंजाबियों ने उसका मूँ तोड़मा जवाब दिया। स्पीच दे रहे थे, कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे, तो उन पर कारवाई की गई है और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं और उनको सक्स सक्स सजादी जाएगी क्योंकि आम आदमी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमानधार पार्टी ह पंजाब का अमन चैन और देश की तरक्की हमारी प्राथमिकता है और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पनप्रयू उसको हम बक्षेंगे नहीं क्योंकि लोगों ने बारी बहुमत देकर हमां बहुत बड़ी जम्मेदारी दी है दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए हम ये करेंगे हम ये गैर करोनी काम करेंगे आप हमारा साथी जी बहुत असान है मुझे बहुत लोगों के फोन आए, बहुत पेरेंट्स के फोन आए, माता पिता के फोन आए कि जी आपने बहुत अच्छा किया पंजाम में अमन और शांती रहनी चाहिए इस मामले में हम अपका साथ देंगे क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलत बुरी संगत में न पढ़ जाएं जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की, स्कूल ओफ एमिनेंस की, बच्चों को तरक्की और रोजगार दलवाने की बाते कर रही है तो हमारे लिए प्रात्मिक्ता किताबे हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता लैप्टॉप और कंप्यूटर हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता कोई गैर समाजिक हत्यार नहीं है तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस operation के दुरान बहुत साथ दिया पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई पत्थर जा कंकर चलने की घटना की रिपोर्ट नहीं आई इससे मेरा भी होसला बढ़ा है कि लोग जो है वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो हैं नफरत की राजनिती नहीं करते हैं हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं हम सकूनों की बात करते हैं अस्पतालों की बात करते हैं बिजली की बात करते हैं इंफ्रसक्चर की बाते करते हैं और अर्विंद केजरिवाल जी की गवाई में आमादी पार्टी जो है यह मै बात कलीर कर देना चाहता हूं देशवासियों को 130 क्रोड देशवासियों को कि अर्विन केजरिवाल जी की गवाई में हमारी पार्टी 100% सेकुलर पार्टी है हम लोग किसी धरम के नाम पर जाती के नाम पर जान अफरत के नाम पर कभी भी राजनीती नहीं करते और पंजाब की शान्ती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कंपनी में, बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे वो भी गलत है को कहना चाहता हूं कि सपना भी लेना पंजाब में पंजाब की शांती को तोड़ने का यह आपकी गलत फैमी होगी तो मैं एक बार फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशबाशन दिलवाता हूं कि मेरा खून का कट्रा-कट्रा मेरे दिल की एक एक धड़कन मेरा एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है हाजिर है पंजाब के लिए मेरी कुन का के कत्रा और पंजाब जो है वो नमबर वन सूबा था और नमबर वन सूबा बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो हैं वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सरहदों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात का हमें घरव है तो पंजाब की शांती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारने की सोचेगा भी तो सक्त से सक्त कारवाई होगी यह हमारा वादा है और इसी लिए आपने हमें जुम्यदारी दिया है उस जुम्यदारी के अधार पर ही मैं कह रहा हूँ के पंजाब के लोग बिलकुल निश्चनत रहें पंजाब सेफ हाथों में है आमादी पार्टी की सरकार जो है वो आपकी सुरक्षा का दायत पर उठाएगी और आपके बच्चों को पढ़ाएगी बज़र्गों को अच्छा इलाज देंगे और तरक्की के नए-नए जो है म जदेंधना वह ऑंजडर पार्टी करुआ ।